नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज बात करेंगे मोबाइल टेक्नोलॉजी की, जिसमें हम चर्चा करेंगे कि Mobile Tower में लगे इन दो अलग तरह के एंटीना में क्या अंतर होता है और इनके क्या काम होते हैं। साथ ही 4G के LTE और VoLTE में क्या अंतर है। तो इसे जानने के लिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि वीडियो में अंत तक बने रहें। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप मोबाइल टेक्नोलॉजी और इंटरेस्टिंग एप्लीकेशंस के बारे में जानना चाहते हैं तो Techy Spider इस चैनल को ज़रूर विजिट दें, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो इसे ज़रूर चेक करें। दोस्तों, Mobile Towers तो आप देखते ही होंगे, साथ ही इन पर लगे इन अलग-अलग एंटीनाज को आपने देखा ही होगा। एक होता है लंबा और एक होता है गोल ड्रम साइज। मगर कभी आपने ये सोचा है कि Mobile Tower पर लगे इन दो अलग तरह के एंटीनाज में क्या अंतर होता है? तो आपको बता दूं कि ऊपर लगे इन लंबे स्क्वायर शेप वाले एंटीनाज को GSM antenna कहा जाता है। इनका काम होता है आपके मोबाइल को नेटवर्क देकर आपकी कॉल को आगे की रिसीवर तक पहुंचाना। इसे हम आसान भाषा में समझते हैं। जब आप किसी को कॉल करते हैं तब आपकी कॉल सबसे पहले जाएगी आपके नज़दीकी टावर के GSM antenna तक। आगे ये GSM antenna आपकी कॉल को कॉल रिसीवर के नज़दीकी टावर की GSM antenna तक पहुंचाता है और फिर उस टावर का GSM antenna रिसीवर तक आपकी कॉल को पहुंचा देता है। तो ये काम होता है GSM antenna का। अब बात करते हैं इस गोल और ड्रम साइज एंटीना के बारे में। तो इन्हें Microwave Antenna कहा जाता है। इन माइक्रोवेव एंटीनाज का काम होता है सभी नज़दीकी Mobile Towers को आपस में कनेक्टेड रखना। इसे हम आसान भाषा में समझते हैं। आप जहां रहते हैं वो होता है आपका होम नेटवर्क, जहां आपका नेटवर्क और आपके सिम की सारी डिटेल्स रजिस्टर्ड होती हैं। अगर आपके किसी दोस्त ने या फिर रिलेटिव ने आपको किसी और शहर से या फिर किसी और लोकेशन से कॉल किया है, मगर तभी आप अपने होम नेटवर्क से बाहर हैं, इस सिचुएशन में आपके दोस्त की कॉल सबसे पहले जाएगी आपके होम नेटवर्क की टावर पर, मगर तभी इस टावर का Microwave Antenna आपके लोकेशन वाली नज़दीकी टावर की Microwave Antenna तक आपकी कॉल को पहुंचाएगा और फिर जाकर आप अपने दोस्त की कॉल को रिसीव कर पाएंगे। इन शॉर्ट, towers का GSM antenna और आपका मोबाइल ये आपस में कनेक्टेड रहते हैं और माइक्रोवेव एंटीनाज ये सभी नज़दीकी towers को आपस में कनेक्टेड रखते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं LTE और VoLTE में क्या अंतर होता है। जब इंडिया में 4G स्टार्ट हुआ तब वो पूरी तरह से एडवांस नहीं था, क्योंकि 4G तकनीक को लगने वाली रिक्वायरमेंट कोई भी कंपनी पूरी नहीं कर सकती थी। तब उसे नाम दिया गया LTE यानी लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन। इसका मतलब है ये अंडर डेवलपमेंट रहेगी, इसलिए इसे LTE कहा जाने लगा। अब बात करते हैं VoLTE के बारे में। 4G LTE में डेटा को ऑप्टिकल फाइबर से और वॉइस को रेडियो फ्रिक्वेंसी के माध्यम से भेजा जाता था। मगर रेडियो फ्रिक्वेंसी में बहुत सारा डिस्टर्बेंस होने की वजह से कॉलिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती थी, यानी कई बार ट्राई करने के बाद भी कॉल ना लगना या फिर गलत कॉलर को कॉल जाना, ऐसी अड़चनें आती थी। तभी टेलीकॉम कंपनियों ने ये सोचा कि क्यों ना वॉइस को भी डेटा के माध्यम से भेजा जाए। तभी से वॉइस को भी डेटा के ज़रिए भेजा जाने लगा और इसे कहा जाने लगा VoLTE, यानी वॉइस ओवर LTE। दोस्तों, आशा है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग नॉलेज पाने के लिए हमारे चैनल के बाकी के videos भी ज़रूर चेक करें। साथ ही हमारा हौसला बढ़ाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।